हेलो व्रेंट्स कैसे हैं आप सब लोग दूस्तों में विशाला से स्वागत करता हूं अपी के चैनल में उमीद है आप लोग को वीडियो पसंद आ रहे होंगी पसंद आ रहे हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आप आज की जो वीडियो है बहुत अमेजिंग है आज की जो वीडियो है उसमें बहुत सारी ट्रेक और टिप्स मैं बताना चाहूंगा और मैं बताना चाहूंगा किस तरीके से इन वाट्सेप की सेटिंग्स को आप यूज कर सकते हैं बहुत सारे लोग को इसके बारे हैं पता ह हो गा जिसके बारे में अगर आपको पता है तो आप दूबारा देख सकते हैं और फिर जिनको नहीं पताए वह देख सकते हैं, ओके धो दो स्थ लास्ट फीम क्या होता है जिसको आप तीन सेटिंग होते हैं इसके अंदर जिसके अंदर आप everyone my contact और nobody कर सकते हैं मतलब किसी को last scene नहीं देखेगा कभी भी लेकिन ध्यान न किएगा last scene अगर आप कोई आपका नहीं देख पाएगा तो आप भी किसी का नहीं देख पाएगे माई कॉंटेक्ट में जाके जितने भी कॉंटेक्ट अगर आप setting माई कॉंटेक्ट कर देंगे तो माई कॉंटेक्ट का मतलब होगा दोस्तो कि जितने भी कॉंटेक्ट आपके save है सिर्फ वो ही लोग देख पाएगे और आप भी उनी का देख पाएगे ओके दोस्तो everyone का मतलब हर किसी को जिनके पास number save है या नहीं save है उनको भी ओके दोस्तो then दूसी setting आती है profile photo profile photo पर भी same condition होती है everyone my contact nobody ठीक है दोस्तो यहाँ पर आप किसी की profile देख सकते हैं अगर करना चाहे हैं या फिर नहीं यहाँ पर ऐसी कोई condition नहीं होती है कि आप सब की देख पाएंगे और सब की आप सब की देख पाएंगे जैसे की last thing में होता है यहाँ पर क्या होता है दोस्तो आप अगर agree one कर देंगे तो सब को आपकी profile दीखेगी ओके दोस्तो और इसमें ऐसा नहीं होता है कि आप जो लोग आपकी देख पा रहे हैं कि आप उन्हीं की देख पाएंगे इसमें particular person की setting पर डेपन करता है कि उसमें setting क्या कर रहा है है last thing की तरह यहाँ नहीं होता है my contact का मतलब होता है yhtी holy Marpo verb की देख आप दौइन आता है about में भी same profile photo की तरह ही होता है कि दोश्तो हर कोई देख सकता है everyone में my contact पे करेंगे तो contact वाले लोग ही और nobody करेंगे तो कोई नहीं नहीं तो दोस्तों दहर आता है status, status की भी setting वैसे ही होती है, status क्या होता है दोस्तों, status में तीन तरीकी की चीज़ें होती है, my contact, my contact accept, और only share with, इसमें क्या कर सकते हैं, my contact पर अगर आप करेंगे तो जितने भी contact number आपके save हैं, कोई दोस्तों वही लोग देख पाएंगे ओके दोस्तों और माय कॉंटेक्ट एक्सेप्ट तो यहां पर आप क्या कर सकते हैं जितने लोग आप सेलेक्ट करेंगे उनके अलावा आप उन लोगों को आपका WhatsApp का स्टेटस दीखेगा ओके दोस्तों only share with पर क्या कर सकते हैं आप कुछ particular member के साथ अपनी girlfriend के साथ या boyfriend के साथ शेयर करना चाहते है तो वह यहां पर जा क्या चेक कर सकते हैं और वो उन्हीं को शो होगा एक होता है read received यहां पर लिखा हुआ इस पर गया होगा दोस्तों आपके पास जो message आएगे उन पर blue tick नहीं होगा आप message पढ़ भी लेंगे तो भी blue tick नहीं होगा उनको भी नहीं दिखेगा आपको भी नहीं दिखेगा तो यह एक setting होती है जिसके बारे बहुत कम लोगों को पता होता है ऐसे ही एक setting होती है दोस्तों groups की जिसे everyone, my contact or my contact accept उन लोगों को आप permission देते हो कि कौन-कौन group आपके लिए बना सकता है और आपको group में add कर सकता है तो दोस्तों वह आपको डिली आप उनको block करें या कुछ करें वह आपको add नहीं कर पाएंगे यह setting पर matter करता है वह ओके दोस्तों तो यह एक बहुत अच्छी setting है इसके लाबा दोस्तों live location यह चीज़ दिखाती है आपको कि आपने कितने लोग के साथ live location शेयर की हुई है ओके दोस्तों block contact 114 लोग मैंने block की हुए है वो यहाँ पे show होते है fingerprint क्या होता है दोस्तों जैसे कि आपको font खोलने के लिए fingerprint की जिर्वा दूती है वैसे ही यहाँ पे आप WhatsApp खोलने के लिए भी इसे enable कर सकते है बहुत अच्छी setting है यूज कर सकते है तो उमीद है समझ में आयोगा WhatsApp की कुछ battery settings के बारे में अगर इनके बारे में already आपको पता हो तो दोस्तों बताईएगा और नहीं पता हो जिनको पहली आपता चला हो वो comment करके बताईएगा वीडियो पसंद आयो तो लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूले मिलेंगे नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाय दोस्तों